Welcome students and all the viewers, you are watching my YouTube channel and I am Muhammad Arafat Khan. अच्छा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो Electromagnetism का यूँ कह लें कि एक मोस्ट वांटेड टॉपिक्स में से एक टॉपिक आता है हमारे पास, जिसको हम कहते हैं Ampere's law. ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अक्सर स्टूडेंट्स को तंग भी करता है, मतलब वो पता नहीं क्यों उसमें थोड़ा सा हेजिटेट हो रहे होते हैं समझने में, कॉन्सेप्ट समझ नहीं पा रहे होते। लेकिन मुश्किल बात कुछ नहीं है, आ, आसान बातें हैं। पूरा Ampere's law पढ़ेंगे आज के टॉपिक में, पूरी डेरिवेशन करेंगे, पूरी स्टेटमेंट पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा इसका बैकग्राउंड समझें कि यार Ampere's law की ज़रूरत हमें हमें Electromagnetism वाले चैप्टर में क्यों पड़ी, मतलब इसका यहां पर इस चैप्टर में Electromagnetism के अंदर क्या रोल है। इसको समझने के लिए हम कंपैरिजन करेंगे हमारे Physics के दो चैप्टर्स का। एक चैप्टर हमारे पास है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और दूसरा चैप्टर जो हमारा चल रहा है ये चैप्टर Electromagnetism. ठीक है, अच्छा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की बात करें तो देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स तो मैं वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, उसमें सारे जो है वो टॉपिक्स मैं बना चुका हूं, ऑलरेडी वीडियोस मेरे, मेरी मौजूद हैं जिसमें मैं ये पूरा पोर्शन डिस्कस कर चुका हूं आप लोगों से। पहले मैं आपके सामने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की कुछ कहानियां रिकॉल करवाता हूं आपको कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हमने क्या पढ़ा था और Electromagnetism के अंदर अब जो हम Ampere's law पढ़ने जा रहे हैं उसमें क्या चीज है, एक नई चीज क्या है और सिमिलैरिटीज क्या है। ठीक है, सबसे पहले आपने पढ़ा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हमारे पास अगर एक यूनिट चार्ज हो, एक यूनिट चार्ज हो और अगर आपने अगर उस यूनिट चार्ज के आसपास किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी हो तो हमारे पास ये फॉर्मूला था, हमने डिराइव किया था। ठीक है, इसको हमने क्या कहता है, देखो टॉपिक का नाम लिखा हुआ है electric intensity near an isolated point charge. Video upload की हुई है, अगर पढ़ना हो, डेरिवेशन देखनी हो कि ये फॉर्मूला कैसे बना, आप जाके देख सकते हैं, वीडियो अवेलेबल है। तो अगर आपको किसी भी एक चार्ज के अराउंड, एक चार्ज, गौर से सुनिएगा, एक चार्ज के अराउंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी होती है तो हमारे पास ये फॉर्मूला मौजूद था। अच्छा, अब हमने बोला यार चलो एक चार्ज का तो हमें फॉर्मूला मौजूद है, हमारे सामने तीन डिफरेंट कंडीशंस आई, इसको हम कहते हैं different charge configuration. Different charge configuration का मतलब क्या कि यहां पर तो हमारे पास एक चार्ज था, अब यहां पर हमारे पास इसमें, इसमें और इसमें नंबर ऑफ चार्जेस आ गए थे। नंबर ऑफ चार्जेस कैसे, आपने क्या किया, एक स्फीयर लिया और उस स्फीयर पर हर जगह चार्जेस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और इसको हम क्या बोलते हैं, uniformly charged sphere. Uniformly charged sphere. अब अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ अब तो ये एक चार्ज नहीं है, जैसे यहां पर यूनिट पॉजिटिव चार्ज था या यूनिट नेगेटिव चार्ज था, अब तो यहां पर यूनिट चार्ज नहीं है बल्कि यहां पर तो नंबर ऑफ चार्जेस हैं, डिस्ट्रीब्यूशन है चार्जेस की, है ना। तो अब अगर आपको इस स्फीयर के, इस चार्ज्ड स्फीयर के आसपास कहीं पर भी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी फाइंड करनी होती तो हमारे पास फॉर्मूला अवेलेबल नहीं था, नहीं था फॉर्मूला। उसके बाद एक कंडीशन हमारे सामने और आई चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की। आपने क्या किया, एक इनफाइनाइट शीट ली, इनफाइनाइट शीट ली और उस शीट के ऊपर हर जगह चार्जेस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो इसको हमने क्या कहा था, यूनिफॉर्मली चार्ज शीट, है ना, मतलब, मतलब इसके ऊपर हमने चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। अच्छा, अब आपको अगर इस चार्ज की शीट के आसपास किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी होती, अब तो क्योंकि यूनिट चार्ज नहीं है, नंबर ऑफ चार्जेस हैं, चार्जेस को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, पूरी शीट पर डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, इसके हर तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होगी। कैसे कैलकुलेट करें? फॉर्मूला वाज नॉट अवेलेबल, हमारे पास फॉर्मूला नहीं था। इसी तरीके से एक कंडीशन और आई हमारे सामने कि हमारे पास दो ओपोजिटली चार्ज प्लेट्स थी, एक पॉजिटिवली चार्ज एक नेगेटिवली चार्ज, इनके बीच में यहां पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होती है, है ना, यहां पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होती है। अगर आपको यहां पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी थी तो हमारे पास फॉर्मूला मौजूद नहीं था। ये वाला फॉर्मूला हम यहां पर अप्लाई नहीं करते, यहां नहीं करते, यहां नहीं करते। इन कंडीशंस के लिए डिफरेंट फॉर्मूला हमें चाहिए था, हमें रिक्वायर्ड था। तो हमें हेल्प की पता है किसने? गॉस ने। हमारे पास एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है जिसका नाम है गॉस लॉ। तो जनाब अगर आपके पास सिंगल यानी कि यूनिट चार्ज था तो यूनिट चार्ज के आसपास अगर आपने इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी थी तो कोई मुश्किल बात नहीं थी, हमारे पास फॉर्मूला मौजूद था, ठीक है। लेकिन अगर हमारे पास डिफरेंट चार्ज कॉन्फ़िगरेशंस आई सामने तो डिफरेंट चार्ज कॉन्फ़िगरेशंस में हमें हर कंडीशन में ई का फॉर्मूला यानी कि इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फॉर्मूला चाहिए था, तो हमारे पास जो कि अवेलेबल नहीं था, तो हमने वहां पर मदद ली, हमने वहां पर सहारा लिया, सपोर्ट लिया कौन से लॉ का? गॉस लॉ का। और इस लॉ को यहां पर अप्लाई किया, इस लॉ को यहां पर अप्लाई किया और इसी लॉ को यहां पर अप्लाई किया, और फाइनली हम लोगों ने ई का, ई का और ई का फॉर्मूला फाइंड कर लिया था, हमने फाइंड कर लिया था, ठीक है ना। तो ई का फॉर्मूला हम फाइंड कर चुके हैं, क्वेश्चन मार्क इसको हटा दिएगा। ये सारे टॉपिक्स मैं अपलोड कर चुका हूं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में। गॉस लॉ अलग अलग अपलोड किया हुआ है, ये इसकी एप्लीकेशंस कहलाती हैं। मतलब अगर गॉस लॉ को अप्लाई कर रहे हो कहीं पर तो क्या मतलब इसका? एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ। अगर गॉस लॉ अप्लाई किया जा रहा है तो इसका मतलब वो एप्लीकेशन बन गई किसकी? गॉस लॉ की। So these three are the applications of Gauss law जो कि हम डिटेल में पढ़ चुके हैं और ये तीनों फॉर्मूला हम डिराइव कर चुके हैं। वीडियोज आर अवेलेबल, आप देख सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर की। अब इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का कंपैरिजन हम करते हैं Electromagnetism के साथ। देखें हमारे पास स्ट्रेट वायर है, स्ट्रेट वायर है, सुनिएगा, जैसे यहां पर यूनिट पॉजिटिव चार्ज था तो उसके आसपास इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फॉर्मूला ये था। अब हमारे पास एक स्ट्रेट वायर है, उसमें करंट फ्लो कर रहा है, तो हमें पता है इस चैप्टर में हमने एक बात पढ़ी हुई है कि किसी भी वायर में अगर करंट फ्लो कर रहा हो तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाती है, इंड्यूस हो जाती है, है ना। तो ये देखें एक स्ट्रेट वायर है, उसमें करंट फ्लो कर रहा है, तो उसके आसपास ऐसे देखो सर्कुलर फॉर्म के अंदर कौन है, मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो गई है। तो अगर आपको किसी भी स्ट्रेट वायर के आसपास, स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर के आसपास अगर मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी हो तो हमारे पास ये वाला फॉर्मूला मौजूद है और इस फॉर्मूला को हम कहते हैं Biot and Savart law. मतलब ये फॉर्मूला देने वाले साइंटिस्ट कौन थे? Biot and Savart, ठीक है। तो ये लॉ है बाकायदा, और ये भी लॉ मैं आपको इसी वीडियो के अंदर इसका थोड़ा सा हवाला दे दूंगा कि हाँ भाई ये फॉर्मूला कैसे बनता है, डेरिवेशन थोड़ी सी है वो मैं आपको करवा दूंगा। तो देखें यूनिट चार्ज था, एक सिंगल चार्ज था तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का उसका फॉर्मूला मौजूद है। सिंगल वायर है और वायर स्ट्रेट फॉर्म में है तो उसके आसपास फील्ड फाइंड करनी है मैग्नेटिक, तो हमारे पास ये फॉर्मूला मौजूद है, ई का फॉर्मूला और बी का फॉर्मूला। यहां तक बात क्लियर है, आगे चलते हैं। अच्छा, अब जरूरी नहीं कि हमारे पास हमेशा स्ट्रेट वायर हो, है ना, वायर्स हमारे पास ऐसे भी हो सकते हैं। आपने क्या किया, एक लॉन्ग सिलेंडर लिया, सिलेंडर लिया और उस सिलेंडर के ऊपर वायर को लिपेट दिया, वाइंड कर दिया, वाइंड कर दिया, लिपेट दिया, वाइंड कर दिया। ये देखो इस फॉर्म में आ जाएगा, एक स्ट्रेट सिलेंडर और इसके ऊपर आपने वायर को वाइंड कर दिया। अब अगर इस, इस वायर में करंट फ्लो कर रहा हो तो मैग्नेटिक फील्ड तो अभी भी होगी इसके आसपास। अब उस मैग्नेटिक फील्ड को हम कैसे फाइंड करें, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते हम, क्योंकि ये किसके लिए, स्ट्रेट वायर के लिए। जैसे हमने कहा सिंगल चार्ज था, उसके लिए इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फॉर्मूला ये था, तो मैं यहां के इस इनफाइनाइट शीट ऑफ चार्ज के आसपास इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी के लिए ये वाला फॉर्मूला अप्लाई थोड़ी करूंगा, उसके लिए मुझे दूसरा फॉर्मूला चाहिए था। तो हमने किसको अप्लाई किया, गॉस लॉ को, इसकी मदद ली, समझ रहे हैं। तो अब अगर आपके पास यहां पर वायर स्ट्रेट नहीं है बल्कि सर्कुलर फॉर्म में है, और इसको हम कहते हैं सोलेनॉइड, आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा सोलेनॉइड। ये जो इस फॉर्म में जो आपके पास वायर बन गया ना, अ, कॉइल की फॉर्म में, इसको हम कहते हैं सोलेनॉइड। तो अगर आपको इसकी मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी हो तो अब हम क्या करें, हमें फॉर्मूला चाहिए, अवेलेबल नहीं है। और इसी तरीके से इस बार आपके पास वही जो सिलेंडर है जिस पर आपने वायर को लपेटा था, वो सिलेंडर अब इस बार स्ट्रेट नहीं है बल्कि उसी सिलेंडर को आप सर्कुलर कर दो, सर्कुलर सिलेंडर बना दो, ठीक है, और उसके ऊपर वायर लपेट दो हर जगह। ये देखो, ये रो, ये रहा सर्कुलर सिलेंडर है और आपने उसके ऊपर वायर लपेटा हुआ है। तो आप मुझे एक बात बताओ, ये जो फॉर्मूला है, ये वाला फॉर्मूला सिर्फ वैलिड है स्ट्रेट वायर के आसपास फील्ड को कैलकुलेट करने के लिए। अगर वायर ऐसे हो तो फॉर्मूला हमें बनाना पड़ेगा, हमें जरूरत पड़ेगी। अगर वायर ऐसे हो तो हमें फील्ड के फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी। कहां से आएगा? आपको हेल्प करेगा Ampere's law. ये हम डेरिवेशन करेंगे, मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया लेकिन इसकी डेरिवेशन मैं आपको इस वीडियो में करवाने जा रहा हूं, ठीक है, तो इसकी जरूरत पड़ेगी। तो जैसे डिफरेंट चार्ज कॉन्फ़िगरेशंस में इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी के लिए आपको जरूरत पड़ती है गॉस लॉ की, वैसे ही डिफरेंट करंट कॉन्फ़िगरेशंस में, यहां पर करंट का काम है, वायर में कौन फ्लो कर रहा होगा, करंट फ्लो कर रहा होगा, तो डिफरेंट करंट कॉन्फ़िगरेशंस में आपको जरूरत पड़ती है फील्ड के फॉर्मूले की, मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्मूले की, और वो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आप किसके जरिए हासिल करते हैं, किसकी सपोर्ट के जरिए, Ampere's law की। तो जो रोल, अब सुनिएगा मेरी बात, जो रोल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में गॉस लॉ अप्लाई करता है वही रोल Electromagnetism में Ampere's law अप्लाई करता है। इतनी सी बात है, क्यों परेशान हो रहे थे, समझ रहे हैं बात? तो ये दो अलग-अलग बातें हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, लेकिन सिमिलैरिटी किस हद तक है देखो यार, है ना, सिमिलैरिटी किस हद तक है।
ये लिमिटेड था, ये वाला फॉर्मूला इसके लिए लिमिटेड था, ये वाला फॉर्मूला इसके लिए लिमिटेड है। फिर हमारे पास यहां पर Gauss's law था, यहां पर हमारे पास Ampere's law है। इधर हमारे पास फॉर्मूला अवेलेबल नहीं थे तो इसको अप्लाई किया तो ये इसकी एप्लीकेशंस बन गई और ई ई के फॉर्मूले आ गए। इधर फॉर्मूला अवेलेबल नहीं है तो Ampere's law को अप्लाई करेंगे, एप्लीकेशंस बन गई और बी बी के फॉर्मूला आ जाएंगे। तो जनाब इसको आप यूं कह सकते हैं, वो रोल जो कि Gauss law इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में प्ले करता है डिफरेंट चार्ज कॉन्फ़िगरेशन में ई का फॉर्मूला फाइंड करने में, वही रोल Ampere's law electromagnetism में अप्लाई करता है डिफरेंट करंट कॉन्फ़िगरेशंस में बी का फॉर्मूला ड्राइव करने में। यहां पर ई का फॉर्मूला चाहिए तो Gauss law, यहां पर बी का फॉर्मूला चाहिए तो Ampere's law. यहां तक बात क्लियर है। इस कंपैरिजन को अगर नोट करना चाहो तो नोट कर लो, फिर हम आगे चलते हैं। सबसे पहले काम ही करते हैं, Ampere's law की तरफ जाने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट किसके बारे में है? Biot and Savart law के बारे में। मतलब Biot and Savart ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने ये पता लगाया कि हमारे पास अगर स्ट्रेट, अ, वायर हो और उस स्ट्रेट वायर में, उस कंडक्टर में अगर करंट फ्लो कर रहा हो, स्ट्रेट हो अगर स्ट्रेट, तो जाहिर सी बात है करंट जो है वो प्रोड्यूस करती है कौन सी फील्ड? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं अपने आसपास। ये हम पढ़ चुके हैं ना, force on a moving charge, force on a current carrying conductor, ये सब डिटेल में हम पढ़ चुके हैं। खैर, तो अगर आपके पास एक स्ट्रेट वायर हो और उसमें करंट फ्लो कर रहा हो तो उसके आसपास सर्कुलर फॉर्म के अंदर मैग्नेटिक फील्ड आ जाती है, और अगर आपने उसकी डायरेक्शन पता लगानी हो तो राइट हैंड कर्ल रूल है। आप क्या करते हैं, लेट सपोज अगर ये कंडक्टर है, इसमें करंट ऊपर फ्लो कर रहा है, तो आप थंब करंट की डायरेक्शन में रखिए, उस, उस कंडक्टर को ग्रैस्प करें, ऐसे ग्रैस्प करें कि आपकी जो कर्लिंग फिंगर्स हैं वो आपको बता देंगी करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करेगा या करंट क्लॉकवाइज फ्लो करेगा। ठीक है, तो या तो अपवर्ड होगा करंट या डाउनवर्ड होगा। अपवर्ड होगा तो आप इसको ऐसे ग्रैस्प करेंगे, अगर डाउनवर्ड होगा तो आप इसको ऐसे ग्रैस्प करेंगे, है ना। तो आपकी कर्लिंग फिंगर्स बेसिकली बता देंगी कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किस तरफ है। तो भाई करंट ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड हमेशा एंटी क्लॉकवाइज होती है, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज होती है, लाइक दिस। ठीक है, ये तो हो गई डायरेक्शन की बात। व्हाट अबाउट द मैग्नीट्यूड? अगर आपने किसी भी डिस्टेंस पर, लेट सपोज 1 सेंटीमीटर दूर या 2 सेंटीमीटर दूर या 3 सेंटीमीटर दूर, किसी भी पॉइंट पर, किसी भी डिस्टेंस पर, वायर से किसी भी डिस्टेंस पर अगर आपने बी की वैल्यू बतानी हो टेस्ला, कि कितना टेस्ला फील्ड है, है ना, तो अगर आपने बी का मैग्नीट्यूड बताना हो तो अब तो आपको फॉर्मूला चाहिए, है ना। वो फॉर्मूला कहां से आया? इस एक्सपेरिमेंट से आया, इस लॉ से आया, Biot and Savart experiment या Biot and Savart law से आया। अच्छा, मजे की बात मैं आपको ये बताऊं कि हमारे पास इसकी डेरिवेशन दो अलग-अलग तरीके से होती है। मैं आपको दोनों करवा देता हूं, आप अपने सिलेबस में देख लीजिएगा, जो मैच हो रही है आपने वो डेरिवेशन करनी है। ठीक है, मैं आपको दोनों समझा देता हूं कि कन-, कहानी क्या है। दो अलग-अलग बोर्ड्स हैं हमारे पास, जाहिर सी बात है दोनों कॉन्सेप्ट्स मैं आपको बता देता हूं। तो उसी कॉन्सेप्ट को जो आपके बोर्ड में लिखा हुआ है, जो आपके बुक्स में लिखा होगा, जो आपके नोट्स में लिखा होगा, आपने उसको इन दोनों में से सिलेक्ट करके वो वाला फॉलो कर लेना है। अच्छा, Biot and Savart ने एक्सपेरिमेंटली क्या ऑब्जर्व किया? इन्होंने कहा कि जो किसी भी स्ट्रेट वायर के आसपास, आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है करंट के मैग्नीट्यूड के, और यही जो होती है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है डिस्टेंस फ्रॉम द कंडक्टर के। ये रिलेशन वन है और ये रिलेशन टू है। करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। डिस्टेंस के ऊपर स्क्वायर नहीं लगा हुआ, ये आर है, आर का मतलब डिस्टेंस। डिस्टेंस करंट जितना बढ़ाओगे फील्ड का मैग्नीट्यूड उतना बढ़ जाएगा, डिस्टेंस जितना बढ़ाओगे फील्ड का मैग्नीट्यूड उतना कम हो जाएगा। डिस्टेंस मतलब ये, लेट सपोज अगर एक वायर है, इससे आप दूर जाते जाएं <coughs> इससे आप अगर दूर जाते जाएंगे तो डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है तो फील्ड वीक होती जाएगी। आप डिस्टेंस यानी कि पॉइंट को करीब लाते जाएं, डिस्टेंस कम होता जा रहा है तो फील्ड स्ट्रॉन्गर होती जाएगी। तो करंट के मैग्नीट्यूड पर डायरेक्टली और डिस्टेंस पर इनवर्सली। जब आप इन दोनों को कंबाइन करते हैं तो कंबाइन करने के बाद आपको कुछ ये मिलता है। कंबाइन करोगे तो आई ऊपर आ जाएगा और अपॉन में आर आ जाएगा, ठीक है। साइन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को रिमूव करते हैं तो आपको कांस्टेंट पुट करना होता है, और यहां पर जो कांस्टेंट आता है वो आता है mu naught over two pi into, और बाकी फैक्टर सेम है। बाकी फैक्टर कौन है? आई ओवर आर, ठीक है। कंबाइन करके लिखना चाहो तो कंबाइन करके लिख दो, मल्टीप्लाई हटा दो, क्या बनेगा? Mu naught I upon two pi R, एक साथ बन जाएगा। मतलब ये बन गया हमारे पास Biot and Savart Law का फॉर्मूला। यानी कि अगर आपको किसी भी स्ट्रेट वायर के अराउंड किसी भी पॉइंट पर किसी भी डिस्टेंस पर करंट की वजह से फील्ड फाइंड करनी हो, देखो डिस्टेंस पर करंट की वजह से फील्ड फाइंड करनी हो तो हमारे पास ये फॉर्मूला मौजूद है। रही बात म्यू नॉट की, तो जनाब यहां पर म्यू नॉट एक कांस्टेंट है। इस कांस्टेंट का नाम है permeability of free space. जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में याद करो, हमने कूलम्स लॉ के अंदर एक कांस्टेंट पढ़ा था, उसका नाम था, उसका सिंबल था एप्सिलॉन नॉट, है ना, वो था permittivity of free space. और यहां पर म्यू नॉट आ गया और ये है permeability of free space. इन दोनों में फर्क है। Permittivity of free space का मतलब वो किसी भी मटेरियल की एबिलिटी होती है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को ओपोज करने की, मतलब वो अलाउ नहीं करने की एबिलिटी है। तो आप ये कहते हैं कि अगर किसी मटेरियल की एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी, इसका मतलब उस मटेरियल में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस उतनी ही कम पैदा होंगी, समझ रहे हैं? तो वो एबिलिटी है इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स को ओपोज करने की, रोकने की, कम से कम करने की। और यहां पर म्यू नॉट जो है ना, इसको हम कहते हैं permeability of free space. और ये बेसिकली एबिलिटी है किसी भी सब्सटेंस की, या यूं कह लो कि ये पावर है। पावर, पावर जाहिर सी बात है, पावर वो टेन टू पावर वाला नहीं, ये पावर है, एबिलिटी है किसी भी मटेरियल की, सब्सटेंस की मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स को अलाउ करने की, कंडक्ट करवाने की। तो आप ये कहते हैं कि जिस सब्सटेंस का म्यू नॉट जितना ज्यादा होगा, इसका मतलब वो सब्सटेंस उतनी ही ज्यादा मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स को अलाउ कर सकेगा, कंडक्ट कर सकेगा। और यहां पर आप क्या कहेंगे, जिस सब्सटेंस का एप्सिलॉन नॉट जितना ज्यादा होगा, इसका मतलब वो उतना ही ज्यादा इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स को ओपोज करेगा। तो ये ओपोज करने की एबिलिटी इलेक्ट्रिक फील्ड को अपोज करने की एबिलिटी एप्सिलॉन नॉट, और ये अलाउ करने की, कंडक्ट करने की एबिलिटी। इसी वजह से आपने देखा होगा कि वहां पर फोर्स वाले फॉर्मूले के अंदर एप्सिलॉन नॉट हमेशा हमेशा four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ये देखो हमेशा अपॉन में आता है, है ना। अपॉन में आने का मतलब क्या है कि ये जितना ज्यादा ये उतना कम। यहां पर ये देखो डायरेक्ट में आ रहा है, न्यूमिनेटर में आ रहा है, इसका मतलब जितना ज्यादा ये उतना ज्यादा ये, समझ रहे हैं। तो ये बात ध्यान में रख लीजिएगा। ये मैंने आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के तौर पे बता दिया कि what should be the difference. अगर आपसे कोई पूछ ले कि डिफरेंस बताओ क्या है एप्सिलॉन नॉट में और म्यू नॉट के अंदर, तो ये डिफरेंस होता है। उसका नाम था permittivity of free space, और यहां पर इसका नाम है permeability of free space. मैं यहां पर लिखवा देता हूं, फिगर की बा-, बात नहीं है कोई, मैं इसको यहां पर लिखवा देता हूं। म्यू नॉट का मतलब क्या है भाई, इसका नाम है permeability of free space, या इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी कहते हैं वैक्यूम permeability. Free space का मतलब वैक्यूम होता है ना, चाहो तो लिख लेना खुद से वैक्यूम permeability, ठीक है। अच्छा, permeability की डेफिनेशन मैं आपको ऐसे रीड करके बता रहा हूं, आप इसको नोट कर लें, आपके पास कॉपी पेंसिल्स होंगे, रजिस्टर्स होंगे, नोट कर लेना। इट इज द एबिलिटी या it is the measure of the power, या सिंपल वर्ड्स में it is the power of a substance to conduct the magnetic lines of force. दोबारा रिपीट कर रहा हूं, permeability of free space यानी कि mu naught is the ability of a substance, ability of a substance to conduct magnetic lines of force. ये इसकी डेफिनेशन है। जितनी ज्यादा ये एबिलिटी होगी वो सब्सटेंस, वो मटेरियल उतनी ही ज्यादा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स को अलाउ करेगा। सो दिस इज द, uh, कंडीशन या this is the definition of permeability of free space. रही बात इसकी कांस्टेंट वैल्यू की, तो वो कांस्टेंट वैल्यू भी लिख लो, नीचे चेक कर लेता हूँ कहीं फ्रेम से आउट तो नहीं हो रहा, आउट नहीं हो रहा, हाँ ठीक है, बस यहाँ पर मैं इसकी वैल्यू लिखवा देता हूँ आपको। भाई जनाब म्यू नॉट की वैल्यू लिख लीजिएगा, कांस्टेंट वैल्यू होती है, याद रखिएगा, four pi into ten is to power minus seven weber per ampere metre, ये इसका यूनिट है। वैल्यू याद रखिएगा, नाम भी याद रखिएगा इसका, ये इसका यूनिट है। Four pi into ten is to power minus seven weber, W B का मतलब क्या होता है, वेबर, ये मैग्नेटिक फ्लक्स का यूनिट होता है वेबर, है ना, मैग्नेटिक फ्लक्स का यूनिट है। So weber per A for ampere and M for metre. तो रीड कैसे करेंगे, weber per ampere metre, this is the unit of permeability of free space. ये इसकी वैल्यू है फोर पाई। कभी भी फॉर्मूला आ जाए, कभी कोई क्वेश्चन आ जाए, तो आपने इस म्यू नॉट की जगह पे ये, ये पूरी वैल्यू पुट करनी है, फिर सॉल्व करना है, ठीक है। एक तो हो गई डेरिवेशन ये, कुछ बोर्ड्स में आपको ये डेरिवेशन मिलेगी और कुछ बोर्ड्स के अंदर आपको क्या डेरिवेशन मिलेगी सुनिएगा। Magnetic field is directly proportional to the twice of the current and it is inversely proportional to the distance from the conductor. ये दूसरी टाइप की ये मेथड वन लिख लो उसको भले, दिस इज, uh, मेथड नंबर वन, ये मेथड वन है जो मैं आपको करवा रहा हूं, और यहां पर ये मेथड टू है। जो आपको आपके बोर्ड में नजर आया आपने वही करना है। ये मेथड टू है या कंडीशन टू। इस कंडीशन के मुताबिक कुछ बोर्ड्स में लिखा होता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड होती है जो करंट के आसपास, उसका मैग्नीट्यूड करंट के ट्वाइस पर डिपेंड करता है, यानी कि directly proportional to the twice of the current. Current को जितना इंक्रीज करोगे मैग्नेटिक फील्ड पर उसका ट्वाइस इफेक्ट पड़ेगा। मतलब अगर आपने करंट को टेन टाइम्स बढ़ा दिया तो टेन टू ज़ा ट्वेंटी, फील्ड ट्वेंटी टाइम्स बढ़ जाएगी। अगर आपने करंट को डबल कर दिया तो डबल का मतलब टू टू ज़ा फोर, तो फील्ड जो है वो फोर टाइम्स बढ़ जाएगी। तो अगर आपके बोर्ड में ये डेरिवेशन लिखी हो तो आपने इस तरीके से करनी है। बाकी ये कांस्टेंट है, देखो B inversely to R, B inversely to R, ये दोनों में कॉमन है, बस कभी ये लिखा होता है किसी बोर्ड के अंदर और किसी बोर्ड के अंदर ये लिखा होता है, ठीक है। अच्छा, कंबाइन करोगे, कंबाइन करोगे तो B directly proportional to two I और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर। जब यहां पर इस वाली डेरिवेशन में आप साइन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को रिमूव करते हैं तो हम यहां पर पुट करते हैं म्यू नॉट अपॉन फोर पाई और इनटू के बाद कौन है, टू आई ओवर आर, ठीक है। फॉर्मूला दोनों का सेम बनेगा। ये देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो देखिए फाइनल फॉर्मूला क्या बना, म्यू नॉट आई, ऊपर देखो म्यू नॉट और आई बच गया, टू कैंसिल हो चुका है, नीचे फोर था तो टू बच गया, बाकी कौन कौन है, पाई आर। ये देखो फॉर्मूला बिल्कुल सेम बन गया, ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है। बस आप अपने बोर्ड की डेरिवेशन देख लीजिएगा कि बोर्ड में ये वाला स्टेटमेंट लिखा हुआ है तो उसको फॉलो कर लेना, और आपके बोर्ड में आपके सिलेबस में ये वाला स्टेटमेंट लिखा हुआ है तो इसको फॉलो कर लेना। इन दी एंड आपको रिजल्ट सेम मिलेगा, आपको फॉर्मूला सेम मिलेगा। This is called Biot and Savart law. Biot and Savart law ने हमें बेसिकली किसी भी स्ट्रेट वायर के आसपास फील्ड का, मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला दिया, और वो फॉर्मूला ये वाला है, mu naught I upon two pi R, mu naught I upon two pi R. और इसके अंदर जो म्यू नॉट आ रहा है उसकी कहानी मैंने आपको समझा दी, permeability of free space, इसकी डेफिनेशन तक बता दी मैंने आपको कि डेफिनेशन आप क्या लिखेंगे, और प्लस इसकी कांस्टेंट वैल्यू ये लिखी हुई है, इसको नोट कर लें, फिर हम आगे चलते हैं। ये रही स्टेटमेंट Ampere's law की। अच्छा, रीड करना चाहूँ तो रीड करके दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं आपको इसको समझाऊंगा सबसे एंड में। पहले हम करेंगे इसकी डेरिवेशन, कॉन्सेप्चुअल डेरिवेशन करेंगे, बड़ा मजा आएगा डेरिवेशन करने में। एक एक स्टेप आपको पता होगा कि आप कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। पहले बाकायदा डायग्राम समझेंगे, डायग्राम के बाद उसकी डेरिवेशन हम स्टार्ट करेंगे, और जब पूरी डेरिवेशन खत्म हो जाएगी तो मैं आपको समझाऊंगा यार इन वर्ड्स का मतलब है क्या, इस स्टेटमेंट का मतलब है क्या। रीड कर देता हूं, लिखा हुआ क्या है, sum of the products of the magnetic field and length of an element of the loop is mu naught times the total current enclosed by the loop. यूं ऊपर से गुजर गया होगा या बहुत सो को समझ आ गया होगा, ठीक है ना।
तो जिनके ऊपर से गुजर गया, समझ नहीं आ रही स्टेटमेंट, बेफिक्र रहें, ये स्टेटमेंट आपको मैं घोल के पिला दूंगा, आपको समझ आ जाएगा कि इस स्टेटमेंट का मतलब होता है क्या है। तो सबसे पहले काम ही करते हैं, चलते हैं, अ, हमारे डायग्राम की तरफ। डायग्राम कौन सी वाली? वो स्ट्रेट वायर वाली जो हमने अभी Biot and Savart Law के अंदर पढ़ी है। तो द-, आप समझते रहिएगा, स्किप मत करि-, करिएगा, समझते रहिएगा, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाता जाऊंगा। उसके बाद एकदम से हम लेकर आ जाएंगे अपनी कंडीशन के ऊपर। तो देखें यहां पर, अगर हमारे पास <coughs> सॉरी, अगर हमारे पास एक स्ट्रेट वायर हो, ठीक है, स्ट्रेट वायर है और इसमें जो है वो करंट फ्लो कर रहा हो अपवर्ड, जाहिर सी बात है करंट की डायरेक्शन है ये, अपवर्ड फ्लो कर रहा हो, तो मैंने आपको बताया कि इसमें जो इसके आसपास जो फील्ड होगी वो कैसे होगी, एंटी क्लॉकवाइज। तो आप यहाँ पर इसकी डायरेक्शन बना सकते हैं, ये इसकी आ गई डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज, अ, जो है वो उसकी फील्ड की डायरेक्शन, मतलब कैसे फ्लो करेगी फील्ड, लाइक दिस, ऐसे फ्लो करेगी, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज ऐसे फ्लो करेगी। किसकी डायरेक्शन है, बी की डायरेक्शन है। अच्छा, ये जो आप, मैंने आपके सामने डायग्राम बनाई है वायर की, ये इसका ये वाला व्यू है। लेट सपोज ये वायर है, इसमें करंट कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ, तो आपको ये वाला व्यू नजर आ रहा है इसका। अब इमेजिन करो कि अगर मैं इस वायर को ऐसे ऊपर से देखूं, ऊपर से देखना स्टार्ट करूं ऐसे करके, या मैं काम ही करता हूं, आपको दिखाता हूं बल्कि, ये अभी मैंने इस वायर को इस तरीके से इसका ये, ये वाला व्यू दिखाया, तो इसके आसपास ऐसे फील्ड रोटेट कर रही है सर्कुलर फॉर्म में। ये वाला व्यू मैंने आपको दिखाया, देखो ये करंट है, ऊपर जा रहा है और इसकी फील्ड ऐसे घूम रही है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है। क्यों ना मैं आपको इस कंडक्टर का, इस वायर का ये वाला व्यू दिखाऊं ऐसे करके, ये देखो अब ये वायर है तो आपको सिर्फ यहां पर इसका एक ये डॉट नजर आएगा। मतलब मैं क्या करूंगा, वायर का जो करंट है, जाहिर सी बात है इस बार करंट कहां जा रहा होगा, ऐसे आउट ऑफ द प्लेन, आपकी तरफ आ रहा है करंट। पहले यूं था तो करंट ऊपर जा रहा है, इसको मैंने यूं कर दिया तो करंट आपकी तरफ आ रहा है। तो इस वाली बात को कैसे बनाएंगे हम लोग, तो हम पता है कैसे बनाते हैं, आप सिर्फ एक सर्किल बनाएं और सर्किल में डॉट बना दें। याद है हमने कितनी दफा प्रैक्टिस की है, या तो हम डॉट बनाते हैं या हम क्रॉस बनाते हैं। डॉट का मतलब क्या है, आउट ऑफ द प्लेन, और क्रॉस का मतलब क्या होता है, into the plane, into the plane. तो यहां पर जो डॉट है बेसिकली ये आपको, आ, ये देखो, ये, ये वाला व्यू है कंडक्टर का और ये वाला, ये वाला व्यू है कंडक्टर का। मतलब इसमें कंडक्टर में करंट बाहर की तरफ आ रहा है, तो इसका मतलब ये कंडक्टर है और कंडक्टर में करंट बाहर की तरफ आ रहा है। तो अगर करंट बाहर की तरफ आ रहा है तो ये देखो, इसको मैं ऐसे ग्रैस्प करूंगा, ऐसे करके, है ना, ऐसे करके ये ग्रैस्प करूंगा, क्योंकि थंब हमेशा करंट की डायरेक्शन में होता है। तो ये देखें, अगर करंट बाहर आ रहा है तो मैं इसको ऐसे पकड़ूंगा, तो कर्लिंग फिंगर्स क्या बता रही है, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसका मतलब इसके हर जगह, हर जगह, हर जगह फील होगी, हर जगह फील होगी, ऐसे करके, ऐसे करके हर जगह फील होगी। और कैसे फील होगी, ऐसे anti clockwise, anti clockwise, anti clockwise, है ना, ये फील्ड की डायरेक्शन आ गई। मतलब इस कंडक्टर के आसपास हर जगह, गौर से सुनते रहिएगा, इस कंडक्टर के आसपास हर जगह फील्ड एग्जिस्ट कर रही है। जितना करीब होगे फील्ड ज्यादा होगी, दूर जाते जाओगे, दूर जाते जाओगे, दूर जाते जाओगे, फील्ड वीक होती जाएगी, लेकिन <coughs> हर जगह पर फील्ड एग्जिस्ट कर रही है। ऐसा नहीं है कि सर आपने यहां पर जो गैप दे दिया ये क्या पता यहां पर बीच में फील्ड ना हो, नहीं भाई, हर जगह पे मैं चाहूं तो बहुत सारे सर्कल्स बना सकता हूं, बहुत सारे सर्कल्स बना सकता हूं फील्ड को दिखाने, दिखाने के लिए। तो आप जितने चाहो सर्कल्स बना दो, मतलब करीब करीब करके बना दो, वो रिप्रेजेंट करेंगे कि हाँ भाई इस कंडक्टर के आसपास हर जगह फील्ड मौजूद है और फील्ड की डायरेक्शन क्या है, सर्क्यूलर, सर्क्यूलर, एंटी क्लॉकवाइज। ये बात अपने जहनों में आप बिठा लें।
इमेजिनेशन कर लो। ये मैंने आपको समझा दी बात कि कंडक्टर के आसपास फील्ड मौजूद रहेगी और हर पॉइंट पर रहेगी। अगर करंट बाहर है तो फील्ड होगी कैसे? एंटी क्लॉकवाइज। ये बात आप ध्यान में बिठा लें। आगे चलते हैं। मैं इस डायग्राम को रब करके दोबारा बनाता हूं और यहां पर उसके बाद हम अपनी कंडीशन को कंटिन्यू करते हैं। इसको हटा देते हैं क्योंकि ये वाला व्यू हम नहीं देख रहे हैं, हम कौन सा वाला व्यू देख रहे हैं? ऐसे टॉप वाला व्यू देख रहे हैं, ठीक है। इसको हम हटा देते हैं। अब मैं थोड़ी सी डायग्राम बड़ी करके बनाता हूं। ये देखें, ये रहा वो कंडक्टर और कंडक्टर में करंट कहां फ्लो कर रहा है? आउटवर्ड। अच्छा, <coughs> इसके आसपास जो फील्ड है वो कैसी है? आ, वो ऐसे है, एंटी क्लॉकवाइज। ये मैंने डॉट बनाया है और इस डॉट के साथ मैं यहाँ पर एरो बना देता हूँ। ये एरो क्या शो करेगा? हाँ भाई, जो इसकी जो फील्ड है वो ऐसे एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है। ये फील्ड की डायरेक्शन आ गई, ठीक है। इसके साथ मैं लिख देता हूं बी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। ऐसे बहुत सारे सर्कल्स बनेंगे, मतलब हर जगह पे, वही बता रहा हूं, जहां भी बनाना चाहो हर जगह पे सर्कल बन जाएगा। और वो किसको रिप्रेजेंट करेगा? फील्ड की डायरेक्शन को, कि फील्ड ऐसे घूम रही है, छोटा सर्कल, फिर बड़ा सर्कल, फिर उससे बड़ा सर्कल, फिर उससे बड़ा सर्कल, हर जगह सर्कल्स हैं जहां बनाना चाहो, है ना। अब आगे चलते हैं। देखो मैंने आपको क्या बताया थोड़ी देर पहले, मतलब थोड़ी देर पहले का मतलब 20-25 मिनट पहले जब वीडियो स्टार्ट कर रहा था तो एक कंपैरिजन किया था हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वर्सेस Electromagnetism. वहां पर मैंने आपको एक बात बताई थी कि Electromagnetism में जो रोल Ampere's law प्ले करता है वही रोल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में Gauss's law ने प्ले किया हुआ है, है ना। Gauss's law प्ले करता है, ठीक है। अच्छा, Gauss's law के बारे में अगर आपको कुछ बातें याद हो, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में अपलोड कर चुका हूं, Gauss's law के चैप्टर में या Gauss's law के टॉपिक में मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब भी किसी पॉइंट पर आपने फील्ड का फॉर्मूला बनाना हो, फील्ड का फॉर्मूला बनाना हो, तो आप उस पॉइंट पर एक सरफेस इमेजिन करते थे और उस सरफेस को हम क्या बोलते थे? गॉसियन सरफेस। अगर आपको याद हो, Gauss's law में हम ये लाजमी करते थे, पूरी प्रैक्टिस होती थी हर एप्लीकेशन में, first application, second application, third application, Gauss's law की हर एप्लीकेशन में हमने जिस पॉइंट पर फील्ड फाइंड करनी थी उस पॉइंट पर हमेशा हम एक सरफेस इमेजिन करते थे और उस सरफेस को हम क्या बोलते थे? गॉसियन सरफेस। यहां पर भी ऐसे करना पड़ेगा, हमें यहां पर कुछ इमेजिनेशन करनी पड़ेगी, है ना। देखो फील्ड तो एग्जिस्ट कर रही है, ये तो इमेजिनेशन नहीं कर रहे हम, ये तो एग्जिस्ट कर रही है फील्ड, लेकिन यहां पर हमें एक चीज इमेजिन करनी पड़ेगी और वो चीज होगी लूप। लूप, लूप का मतलब क्या होता है? आपके पास कोई भी एक जो है वो, लेट्स सपोज ये दिखाता हूं मैं आपका, ये है ना, ये माइक का वायर है, है ना। अगर मैं इस वायर को लेट सपोज ऐसे बंद कर दूं, बस शेप लेकर आ जाऊं, ये सर्किल बन गया, देखो ये सर्किल है, तो मैं कहूंगा ये ये लूप बन गया, ये देखो ये ये लूप है। किसी भी लेंथ को, किसी भी चीज को जो लेंथ की फॉर्म में हो उसको आप कोई भी क्लोज शेप दे दें, कोई भी क्लोज शेप दे दें, भले वो सर्कुलर हो, भले वो स्क्वायर हो, भले वो कोई भी शेप हो, याद रखिएगा उस लेंथ वाली चीज को जब भी आप बंद कर दोगे, क्लोज शेप में लेकर आ जाओगे, इसको हम क्या बोलेंगे? लूप। तो यहां पर पता है हमें क्या करना है, यहां पर सरफेस इमेजिन नहीं किया जाता, यहां पर लूप इमेजिन किया जाता है। लूप की सिर्फ लेंथ होती है, ये बात ध्यान में रखिएगा। सरफेस में और लूप में फर्क क्या होगा? सरफेस पूरा होता है, जैसे बलून है, बलून का पूरा सरफेस है, फुटबॉल है, फुटबॉल का पूरा सरफेस है।
तो गॉसियन सरफेस होती है और यहां पर लूप होता है। वहां पर गॉस लॉ था तो सरफेस का नाम गॉसियन सरफेस, यहां पर Ampere's law है तो यहां पर लूप का नाम एम्पीरियन लूप। ये फर्क है बस, बाकी सिमिलैरिटीज अपनी जगह पे मौजूद हैं, है ना। तो वहां पर हम सरफेस इमेजिन करते थे और यहां पर हम सरफेस इमेजिन नहीं करेंगे, यहां पर एक लूप इमेजिन करेंगे। लूप की लेंथ होती है, सरफेस का एरिया होता है, ये फर्क है। तो गॉसियन सरफेस का एरिया होता था, डेरिवेशन में एरिया डेल्टा ए आता था, और यहां पर एम्पीरियन लूप इमेजिन करेंगे तो एम्पीरियन लूप की लेंथ होगी। ठीक है, इमेजिन करते हैं। इमेजिन कैसे करते हैं, देखो मैं यहां पर ब्लू मार्कर से इमेजिन करता हूं। मैंने यहां पर एक, एक सर्किल और बनाना है, ये देखें, ये मैंने एक सर्किल और बनाया और ये जो सर्किल है ना, ये इस बार एक इमेजिनरी सर्किल है, ये एक इमेजिनरी सर्किल है और इस सर्किल को मैं कहूंगा हाँ भाई ये एक लूप को रिप्रेजेंट कर रहा है और इस लूप का जो नाम होगा इसको मैं कहूंगा एम्पीरियन लूप। लिख लिएगा अपने पास, एम्पीरियन लूप। वहां पर गॉसियन सरफेस होता था, यहां पर एम्पीरियन लूप है। दो सर्किल्स आपके सामने बने हुए जनाब, एक ब्लैक कलर का बना हुआ है और एक ब्लू कलर का बना हुआ है। इनमें से वो कौन सा सर्किल है जो कि एग्जिस्ट करता है, तो आप बोलेंगे ब्लैक वाला, वो फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, फील्ड हमेशा एग्जिस्ट करती है। इनमें से वो कौन सा सर्किल है जो कि एग्जिस्ट नहीं करता, जो हमने इमेजिन किया हुआ है, वो कौन सा सर्किल है, ब्लू वाला। वो ब्लू वाला सर्किल क्या है, वो एक लूप है। उस लूप का नाम क्या है, एम्पीरियन लूप है। हमने क्यों बनाया एम्पीरियन लूप को बनाने का मकसद ये होता है, जिस पॉइंट पर आपने बी की वैल्यू फाइंड करनी हो, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना हो, तो आपने वहां पर एक लूप इमेजिन करना होता है जिसका नाम क्या होता है, एम्पीरियन लूप। तो ये आ गया एम्पीरियन लूप। ठीक है, अच्छा मैं काम ही करता हूं, इसको कंप्लीट सर्किल की फॉर्म में बना देता हूं। इसको मैं रब करके कंप्लीट सर्किल की फॉर्म में बना देता हूं। एक बड़ी अजीब सी आवाज़ आई थी इसमें से, डस्टर में से साफ करते हुए, उसके लिए सॉरी। आगे चलते हैं, इसको बाकायदा मैं डार्क करके बना देता हूँ कि हाँ भाई हमारा ये एम्पीरियन लूप है। ठीक है, जैसा भी ये टेढ़ा मेढ़ा जो भी बना, खैर ये एम्पीरियन लूप हमने बना दिया। ठीक है, सर्किल है बाकायदा, इस सर्किल का ये सेंटर है, ये जो कंडक्टर, ये कंडक्टर है, दिस इज कंडक्टर ना। अगर आप चाहो तो यहां पर इसके साथ लिख सकते हो ये कंडक्टर है, करंट कैरिंग कंडक्टर है ना। इसमें करंट, करंट फ्लो कर रहा है, करंट कहां की तरफ जा रहा है, आउट ऑफ द प्लेन। इसके लिए क्या लोगे, आई आई आउट ऑफ प्लेन। सब चीजें लिख दी मैंने यहां पर डिटेल में। और ये बी की डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड, और इस ब्लू वाले को हमने एम्पीरियन लूप कह दिया। हर चीज मैंने यहां पर लेबलाइज, मतलब लेबल कर दिया कि हर चीज को आप किस तरीके से पढ़ेंगे। खैर अब चलते हैं आगे। आगे चलने के लिए मैं काम ही करता हूं कि मुझे यहां पर थोड़ा सा इसको सही कर देते हैं ताकि हमारी डायग्राम सही हो जाए।
ओके, थोड़ा बहुत फाइन हो गया। खैर, अब हमें पता है क्या करना है। देखो, मुझे यहाँ पर इस एम्पीरियन लूप को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, क्योंकि ये जो लूप है, जिस जगह पे लूप मौजूद है उस जगह पे भी तो फील्ड होगी ना, जाहिर सी बात है। फील्ड तो हर जगह पे, फील्ड तो यहाँ पर भी है, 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 हर जगह फील्ड मौजूद है। इस कंडक्टर की हर जगह पे फील्ड मौजूद है, मैंने आपको बताया। इसका मतलब ये लूप आपने जहां रखा है ना, जहां सोचा है, उस पॉइंट पर हर जगह पर फील्ड मौजूद है। और फील्ड की डायरेक्शन कैसे है? ऐसे एंटी क्लॉकवाइज फील्ड है। तो अब एक काम ही करते हैं हम, क्योंकि आपने इस लूप को फील्ड में रखा हुआ है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस लूप को हर जगह पर क्रॉस कर रही होंगी, पास कर रही होंगी। तो जब भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसी भी सरफेस को, किसी भी लेंथ को पास करती हैं, तो यहां पर कॉन्सेप्ट किस चीज का आता है? मैग्नेटिक फ्लक्स का। तो इसका मतलब मैं कहूंगा इस पूरे एम्पीरियन लूप में फ्लक्स हो रहा होगा। कौन सा फ्लक्स? मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा होगा। टॉपिक मैंने अपलोड किया था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में इलेक्ट्रिक फ्लक्स के नाम से, एज इट इज कॉन्सेप्ट है। वहां पर हम क्या पढ़ते थे? ई डॉट डेल्टा ए, और यहां पर मैग्नेटिक फील्ड में क्या पढ़ते हैं? बी डॉट डेल्टा ए, है ना। तो फ्लक्स का मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ, अगर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है तो हम क्या बोलते हैं? Number of electric lines of force passing through any surface is called electric flux. और अगर मैग्नेटिक फ्लक्स है तो हम क्या बोलेंगे? Number of magnetic lines of force passing through any surface is called magnetic flux. बस इतना सा फर्क है। अगर इलेक्ट्रिक लाइंस पास हो रही है तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स, और अगर मैग्नेटिक लाइंस पास, पास हो रही है तो मैग्नेटिक फ्लक्स। तो यहां पर कौन सा वाला फ्लक्स हो रहा है? एम्पीरियन लूप में, क्योंकि यहां पर फील्ड है मैग्नेटिक, तो यहां पर कौन सा फ्लक्स हो रहा होगा? मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा होगा। और क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने लूप को फील्ड में रखा हुआ है, है ना। तो अब एक काम ही करते हैं, हम यहां पर लूप की छोटे छोटे पार्ट्स में इसको डिवाइड करते हैं, पर्टिकुलर लेंथ में इसको डिवाइड करते हैं। लेट सपोज यहां पर हम कुछ पोर्शंस को दिखा देते हैं। भाई ये देखिएगा दो मिनट, अ, ये मैंने एक पार्ट इसको इसमें डिवाइड कर दिया, ये रहा। ये पूरे लूप का एक छोटा सा पार्ट है और ये बिहेव कर रहा होगा एज अ स्ट्रेट, स्ट्रेट यानी कि इसकी लेंथ एल वन होगी। इसी तरीके से एक और इमेजिन कर लेते हैं, ये देखो ये रहा, एक और मैं ब्रेक कर देते हैं, ये रहा वो पार्ट। इसको भी मैं कह देता हूं कि ये इसकी जो लेंथ होगी वो एल होगी। लेट सपोज मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ना, ये एल वन है, दिस इज एल वन, ये वाला यहां से लेकर यहां तक ये लेंथ वन है। इस पूरे लूप का एक छोटा सा एलिमेंट, इसको मैं क्या कह रहा हूं, एल वन, ठीक है। अच्छा इसी तरीके से इस वाले को हम क्या कह देंगे, एल टू, एल टू, ये वाला, दिस इज एल टू, ठीक है। अच्छा इसी तरीके से एक और इमेजिन कर लेते हैं, वो इमेजिनेशन हम यहां पर कर लेते हैं। ये रहा हमारे पास एक और, ये भी स्ट्रेट है, ये भी स्ट्रेट है, तो इस वाले पार्ट को भी हम, इसकी भी लेंथ को हम क्या कह देंगे, ये आ गया एल थ्री। तो हमने क्या करना है, इस पूरे लूप को छोटे छोटी लेंथ के अंदर, छोटे छोटे एलिमेंट्स के अंदर डिवाइड कर देना है। एल वन बनेगा, एल टू बनेगा, एल थ्री बनेगा, एल फोर बनेगा, एल फाइव बनेगा, और मुझे नहीं पता कितने बनेंगे।
और पता लगाने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हमें मैथमेटिक्स एक बात बता दी है कि अगर आपको पता ना हो कि कितने बनने जा रहे हैं तो आप सबसे लास्ट वाले को एल एन कह देंगे, एंथ टर्म कह देंगे। तो मैं कहूंगा कि हम इस पूरे लूप को एन इक्वल लेंथ्स में डिवाइड करने जा रहे हैं। हम इस पूरे लूप को, रिपीट कर रहा हूं, हम इस पूरे लूप को एन इक्वल लेंथ्स में डिवाइड करने जा रहे हैं, ठीक है। और जब आप हर एक लेंथ की, अ, मैग्नेटिक फ्लक्स की बात करेंगे तो देखें भाई, यहां पर अगर मैं इस लेंथ वन की बात करना चाहूं, ये लेंथ वन है, है ना, अगर मैं इस लेंथ वन की बात करना चाहूं तो यहां पर फील्ड है ना, जाहिर सी बात है, और फील्ड की डायरेक्शन हर पॉइंट पर कैसे है, एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर यहां पर होगी तो इस तरफ होगी, यहां पर होगी तो इस तरफ होगी, यहां पर होगी तो इस तरफ होगी, है ना, और अगर यहां पर होगी तो ऐसे होगी, हमेशा टेंजेंट टू द सर्किल, इसको हम कहते हैं टेंजेंट टू द सर्किल। तो अगर मैं यहां पर फील्ड की डायरेक्शन बनाना चाहूं तो ये देखें फील्ड की डायरेक्शन हमेशा कैसे होगी, tangent to the circle like this. ये फील्ड की डायरेक्शन आ गई, this is the direction of magnetic field, ठीक है। अगेन यहां पर बनाना चाहेंगे तो देखो फील्ड ऐसे है, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज है डायरेक्शन ना, तो अगर मैं यहां पर बनाना चाहूंगा तो फील्ड की डायरेक्शन ये आ जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड की direction tangent to the circle. Again अगर यहां पर बनाना चाहोगे तो ये, ये ऐसा आ जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड की direction tangent to the circle, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर मैंने एल थ्री तक किया तो एल फोर का भी ऐसे ही होगा, एल फाइव का भी ऐसे होगा और एल सिक्स का भी अप टू एल एन तक का ऐसे ही आपके पास बनेगा। तो इसका मतलब हर एक एलिमेंट में से फील्ड लाइन पास करती हुई जा रही है, तो हर एलिमेंट के अंदर फ्लक्स हो रहा है। यानी कि मैं कहूंगा यहां पर भी फ्लक्स हो रहा है, यहां पर भी फ्लक्स हो रहा है, यहां पर भी फ्लक्स हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा एक चीज और, मुझे इंडिविजुअल फ्लक्स फाइंड नहीं करना, मुझे पूरे लूप का फ्लक्स फाइंड करना है। तो मैं क्या करूंगा, हर फ्लक्स को ऐड करूंगा, हर फ्लक्स को। अच्छा वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, अगर हमारे पास सरफेस हो और सरफेस का एरिया हो तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, बी डॉट डेल्टा ए। लेकिन यहां पर तो सरफेस नहीं है, यहां पर तो लूप है और लूप लेंथ की फॉर्म में है, तो यहां पर फ्लक्स का formula B dot delta A नहीं बनेगा, बल्कि यहां पर फ्लक्स का फॉर्मूला क्या बनेगा, बी डॉट डेल्टा एल। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो Ampere's law के अंदर सरफेस का काम नहीं है, एरिया का काम नहीं है, Ampere's law के अंदर लूप का और उसकी लेंथ का काम है। तो अगर सरफेस होता, एरिया होता तो फॉर्मूला होता बी डॉट डेल्टा ए, लेकिन यहां पर लेंथ है तो हम क्या बोलेंगे, बी डॉट डेल्टा एल। अब लेट सपोज अगर मैं इस वाले एलिमेंट का फ्लक्स फाइंड करना चाहूं तो फॉर्मूला पता है क्या बनेगा, B dot delta L one. ये इस वाले का फ्लक्स का फॉर्मूला बनेगा, ये, ये वाला फॉर्मूला जो ब्रैकेट में लिख रहा हूं। अगर मैं इस वाले एलिमेंट का फ्लक्स का फॉर्मूला फाइंड करना चाहूं तो क्या बनेगा, B dot delta L two, ये इस वाले का बन गया। इस वाले का लिखना चाहूं तो क्या बनेगा, B dot delta L three, ये इस वाले का बन गया, है ना। तो हर एलिमेंट का जो फ्लक्स हो रहा है, तो अगर आप फाइंड करना चाहो तो फॉर्मूला तो ये रहेगा बी डॉट डेल्टा एल, जो लेंथ का नंबर है उस नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो B dot delta L one, ये फ्लक्स नंबर वन है, B dot delta L two ये फ्लक्स नंबर टू है, B dot delta L three ये फ्लक्स नंबर थ्री है, इसी तरीके से B dot delta L four, B dot delta L five up to B dot delta L N, up to nth term तक की आप बात कर रहे हैं, सही है। और अगर मुझे एम्पीरियन लूप का टोटल फ्लक्स फाइंड करना हो, इंडिविजुअल नहीं पूरा फ्लक्स फाइंड करना हो, तो मैं इन सबको क्या करूंगा, सम करूंगा, सम करूंगा, तो आपको क्या मिल जाएगा, टोटल फ्लक्स मिल जाएगा। ऐसा है। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, डायग्राम में जो बात मैंने आपको समझानी थी वो बात मैंने आपको समझा दी। इस डायग्राम को नोट कर लो, फिर आगे चलते हैं। वही जो डायग्राम अभी मैंने आपको समझाई वो डायग्राम मैंने यहां पर बना दी, एज इट इज डायग्राम बनी हुई है, ठीक है। तो आपने क्या किया, ये जो एम्पीरियन लूप बना हुआ है, इस एम्पीरियन लूप को छोटे छोटे एलिमेंट्स में आपने डिवाइड किया हुआ है और हर एक एलिमेंट का हमने फ्लक्स डिस्कस करना है। फ्लक्स क्या बन रहा है, अगर लेंथ वन है तो उस एलिमेंट का flux B dot delta L one, अगर लेंथ टू है तो B dot delta L two and so on. फिर हमें इस पूरे लूप का फ्लक्स का टोटल निकालना है, सम निकालना है। तो देखो मैंने यहां पर डेरिवेशन स्टार्ट कर दी, sum of all the flux through, किसके through, all the elements of the length. ये पूरी लेंथ है, इस पूरी लेंथ, लूप की जो लेंथ है, इसके छोटे छोटे जो एलिमेंट्स हैं उसके थ्रू जो भी फ्लक्स हो रहा है आपने उसका सम निकालना है। इस लाइन का मतलब ये है। तो देखो सम का मतलब क्या होता है, ये सम का समेशन होता है ना, सम समेशन सिग्मा, इसको हम बोलते हैं सम ऑफ ऑल। किसका सम, बी डॉट डेल्टा एल, यानी कि तमाम फ्लक्स का सम। अच्छा, फ्लक्स का सम करेंगे तो किसका बराबर होगा, बेसिकली लेंथ नंबर वन का फ्लक्स प्लस लेंथ नंबर टू का फ्लक्स प्लस लेंथ नंबर थ्री का flux plus and so on up to length number N का फ्लक्स। इन सबको प्लस करो तो आपको सम मिल जाएगा, है ना, यानी कि टोटल मिल जाएगा। टोटल, इसको कैसे रीड करेंगे, टोटल फ्लक्स, टोटल फ्लक्स। आगे चलते हैं। आपको एक बात पता होनी चाहिए कि हम जब भी डॉट रिमूव करते हैं तो हमेशा कॉस थीटा आता है ना, सो ये सेम रहेगा, sum of all the flux is equal to, dot remove करेंगे तो भाई cos theta B delta L one cos theta plus B delta L two cos theta plus B delta L three cos theta, है ना, फिर plus and so on plus B delta L N N cos theta. अब हम थीटा की वैल्यूज को पुट करते हैं कि भाई थीटा जो है वो बी और एल के बीच में थीटा क्या बन रहा है। तो देखें जनाब, ये रही लेंथ, है ना, ये लेंथ है एलिमेंट की, यहां से लेकर यहां तक। जिस, जिस एक्सिस पर लेंथ है उसी उसी डायरेक्शन में फील्ड है। यानी कि अगर लेट सपोज अगर मैं इस लेंथ को थोड़ा सा बड़ा करके ऐसे दिखाऊं कि हाँ भाई ये लेंथ ऐसे रखी हुई है, ये लेंथ है, तो इस पूरी लेंथ के जो फील्ड क्रॉस करती हुई जा रही है वो उसको इसी डायरेक्शन में क्रॉस करती हुई जा रही है। यानी कि जिस डायरेक्शन में लेंथ उसके ही अलोंग, उसके ही पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। हर पार्ट को चेक कर लो, ये देखो ये लेंथ है, यहां से लेकर यहां तक ये लेंथ है, इसी लेंथ को पैरेलल पास करती हुई जा रही है, क्रॉस करती हुई जा रही है फील्ड। ये देखो ये लेंथ है, इसी लेंथ के पैरेलल इसको पास करती हुई जा रही है, क्रॉस करती हुई जा रही है मैग्नेटिक फील्ड। यानी कि हर एलिमेंट में से जो फील्ड पास हो रही है वो उसके पैरेलल पास हो रही है, और पैरेलल का मतलब क्या होता है, एंगल बनता है जीरो डिग्री। तो आप सबकी जगह पे जीरो डिग्री पुट करेंगे, cos zero, cos zero degree, cos zero degree, cos zero degree, और कॉस जीरो डिग्री बराबर होता है वन के। तो यहां पर जब वन पुट कर देंगे आप लोग तो यहां पर क्या बचना चाहिए हमारे पास, ये सेम रहेगा, left B dot delta L है ना, sum of all the flux is equal to, भाई कॉस मैं लिख के नहीं दिखा रहा, बस आप नोट कर लीजिएगा, चाहो तो आप एंड में लिख लीजिएगा, cos zero degree, cos zero degree, cos zero degree, cos zero degree, सब बराबर हो गया वन के। क्या बचेगा सिर्फ बी डेल्टा एल वन, यहां क्या बचेगा सिर्फ बी डेल्टा एल टू, यहां क्या बचेगा सिर्फ B delta L three plus and so on, और यहां क्या बचेगा बी डेल्टा एल एन, क्योंकि कॉस थीटा यानी कि कॉस जीरो डिग्री और कॉस जीरो डिग्री की बराबर वैल्यू होती है, यहां लिख देता हूं वन, ये मैंने वैल्यू पुट करी है, cos zero degree is equal to one. अब एक काम ही करते हैं, इन सब में से हम कॉमन निकाल लेते हैं बी को, ये बी है, बी है, बी है, बी है, क्योंकि सब में जो कॉमन आ रहा है वो बी है, क्योंकि बी की वैल्यू हर लेंथ में सेम है, क्योंकि देखो ये वाला डिस्टेंस सेम है, ये वाला डिस्टेंस सेम है, ये वाला डिस्टेंस सेम है, है ना, तो हर एलिमेंट का डिस्टेंस कंडक्टर से सेम आ रहा है, तो अगर डिस्टेंस सेम हो तो हर उस पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू बी की वैल्यू सेम रहती है। तो मैं कहूंगा यहां पर, यहां पर, यहां पर, हर जगह पर बी की वैल्यू क्या सेम रहेगी, सॉरी क्या रहेगी, सेम रहेगी, क्योंकि सेंटर से लेकर जो एम्पीरियन लूप है उनका सबका डिस्टेंस क्या है, सेम है। तो जब तक, जब तक डिस्टेंस चेंज नहीं हो रहा तो हर पॉइंट पर, हर लेंथ पर बी की वैल्यू सेम होगी। तो आप इसको कॉमन निकाल दें, तो अगर मैं इसको कॉमन निकालूंगा तो ये बी आ जाएगा, बाकी हमारे पास ब्रैकेट में क्या बच जाएगा, ब्रैकेट में बचेगा, यहां पर बचेगा सिर्फ डेल्टा एल वन प्लस यहां पर क्या बचेगा सिर्फ डेल्टा एल टू प्लस यहां पर क्या बचेगा सिर्फ delta L three plus and so on plus यहां क्या बचेगा सिर्फ डेल्टा एल एन और ब्रैकेट क्लोज। आपने कॉमन निकाल लिया किसको, बी को, सब फैक्टर्स में से बी कॉमन आ गया, लेफ्ट पर सेम है, sum of all the flux, ठीक है, टोटल फ्लक्स। अगेन आगे चलते हैं, left same is equal to, हाँ भाई बी को सेम रहने दो। अगर मैं ब्रैकेट की बात करूं तो आपको पता है अगर आप सारी लेंथ्स को प्लस कर लें, L one, L two, L three, L four, L five, L six, L seven, L, सारी लेंथ्स को प्लस कर लो तो आपको पूरे लूप का सरकमफेरेंस मिल जाएगा, क्योंकि सर्किल की फॉर्म में ना, तो इसको हम क्या बोलते हैं, सर्किल का circumference, complete, complete circle circumference. और सरकमफेरेंस किसके बराबर होता है, टू पाई आर के। तो अगर आप ये छोटी छोटी जो एलिमेंट्स हैं, छोटी छोटी जो लेंस हैं, इन तमाम लेंस को प्लस कर लो, प्लस कर लो, तो आपको पूरा एम्पीरियन लूप का क्या मिल जाएगा, सरकमफेरेंस मिल जाएगा। तो इसका मतलब इन तमाम लेंस को ऐड करो तो you will get what, circumference of the circle. और सरकमफेरेंस का मतलब क्या होता है, two pi R, two pi R.
Length of the loop, या यूं कह लो सरकमफेरेंस ऑफ द सर्किल। या एक काम ही करते हैं, आपका, आपका काम आसान करने के लिए मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं कि जब आप इन तमाम लेंथ को प्लस करेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, circumference, circumference of the loop. ये लूप के सरकमफेरेंस के बराबर हो गया। अब एक काम ही करते हैं, हम यहां पर बी का फॉर्मूला पुट करते हैं और सरकमफेरेंस का पुट करते हैं। तो बी का कौन सा फॉर्मूला पुट करेंगे, वो Biot and Savart Law वाला जो अभी हमने थोड़ी देर पहले समझा था, B is equal to mu naught I upon two pi R. ये बी का हमने फॉर्मूला पुट करना है। ये देखें, sum of all the flux is equal to, B का फॉर्मूला क्या पुट करेंगे भाई, हमें पता है बी का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught I over two pi R. ये बी का फॉर्मूला आ गया। इनटू, इनटू के बाद ब्रैकेट के अंदर ये पूरा ब्रैकेट का फॉर्मूला किस, मतलब सरकमफेरेंस लूप का किसके बराबर होता है, टू पाई आर के बराबर होता है। ठीक है, आगे मेंशन कर देना कि हमें पता है कि Biot and Savart Law के मुताबिक बी जो है वो बराबर किसके होता है, mu naught I upon two pi R के बराबर होता है। ये आगे मेंशन कर देना। और सरकमफेरेंस का भी मेंशन करना चाहो तो मेंशन कर देना कि सरकमफेरेंस सर्किल का किसके बराबर होता है, टू पाई आर के। कैंसिलेशन करें जनाब, आप बोलेंगे जी करते हैं सर, टू पाई आर से टू पाई आर पूरा कैंसिल हो गया। लेफ्ट पर हमारे पास क्या बचा हुआ है, sigma B dot delta L is equal to, right पर सिर्फ क्या बचा हुआ है, म्यू नॉट और आई। ये बन गया Ampere's law का फॉर्मूला, Ampere's law की इक्वेशन। मैंने आपको अभी तक स्टेटमेंट नहीं समझाई, आप समझते हैं स्टेटमेंट को, यहां तक पहले नोट कर लो जो भी है डेरिवेशन, स्टेटमेंट को समझते हैं अब। हाँ भाई, सबसे पहले काम ही करते हैं, इस फॉर्मूले पर गौर करते हैं है क्या। ये देखो, पहले मेरे साथ पढ़िएगा, मैं आपको स्टेटमेंट समझाता हूं है क्या। ये मैग्नेटिक फील्ड है, बी फॉर मैग्नेटिक फील्ड। ये क्या है, length of an element. Delta का मतलब ये पूरी लेंथ नहीं है, डेल्टा का मतलब ये पूरी लेंथ का एक छोटा सा एलिमेंट है। तो मैं इसको कैसे रीड करूंगा, लेंथ ऑफ एन एलिमेंट, है ना, magnetic field length of an element, ये तो है ही म्यू नॉट। और ये क्या है, ये करंट है। ये कौन सा करंट है, जो कि इस लूप, ये जो हमने लूप इमेजिन किया है, इस लूप के अंदर है, कंडक्टर में जो फ्लो कर रहा है। लेट्स सपोज ये कंडक्टर था, ये कंडक्टर है, तो आपने इस कंडक्टर के आसपास लूप को इमेजिन किया हुआ है, तो इसका मतलब इस लूप ने इस कंडक्टर को बंद किया हुआ है, एनक्लोज किया हुआ है। तो आप इसको क्या कहेंगे, current enclosed by the loop, यानी कि उस लूप के बीच में, इस लूप के अंदर जो करंट आ रहा है वो ये है आई। तो इसको मैं क्या पढ़ूंगा, current enclosed by the loop. अच्छा दोबारा पढ़ते हैं, इसका मतलब क्या होता है, sum of, sum of, sum of the product. अच्छा यहां पर प्रोडक्ट आ रहा है ना, ये सम किसका है, product of magnetic field and length of an element. Left वाले पार्ट को कैसे रीड करूंगा मैं, sum of the products of magnetic field and length of an element is equal to, अच्छा म्यू नॉट और आई आपस में क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। आपको पता है मल्टीप्लाई करने को हम क्या बोलते हैं, टाइम्स कहते हैं। लेट सपोज अगर मैं आपको यहां पर लिख के दिखाऊं ए मल्टीप्लाई बाय बी, इसको कैसे रीड कर सकते हैं? आप बोलेंगे ए इंटू बी। इसका एक तरीका और होता है पढ़ने का, इसको हम कहते हैं A times B. A times B multiply करने को, पढ़ने को ऐसे भी पढ़ते हैं, जैसे अगर आपके सामने ऐसे लिखा हुआ हो टू मल्टीप्लाई बाय सी, तो आप इसको कैसे रीड कर सकते हैं? टू सी या product of two and C, या इसको ऐसे भी रीड करते हैं टू टाइम्स सी। तो देखो इसको मैं कैसे रीड करूंगा, म्यू नॉट टाइम्स आई, है ना, मल्टीप्लाई हो रहा है, म्यू नॉट टाइम्स आई। अच्छा, अब इसको पूरे को रीड करने की कोशिश करते हैं, किस तरीके से रीड करेंगे? हाँ भाई, आप पहले लेफ्ट को रीड करें। Sum of, sum of the products of magnetic field and length of element, है ना, प्रोडक्ट किस किस का, मैग्नेटिक फील्ड और length of element. Sum of the product of magnetic field and length of element is mu naught times, multiply mu naught times the total current enclose by the loop. ये इसका मैंने आपको कहानी बताई थी ना, आई का मतलब क्या था, total current enclose by the loop. ये मुझसे मिट गया है, इसको मैं दोबारा लिख देता हूं, बी डॉट डेल्टा एल। अब आप एक काम करें, ये जो मैंने आपको पढ़ के सुनाया ना, ये जो फॉर्मूला बना है, स्टेटमेंट पढ़ो, जल्दी पढ़ लो, फिर मुतमईन हो जाओ कि ये स्टेटमेंट वही लिखी हुई है जो हमने फॉर्मूला ड्राइव किया है। जिस तरीके से मैंने पढ़ना सिखाया ना, उसी चीज को पढ़ते जाओ और इस फॉर्मूले को देखते जाओ, इन दोनों को मैच करते जाओ, आपको कहानी समझ आ जाएगी कि Ampere's law की स्टेटमेंट है क्या। Ampere's law की स्टेटमेंट कुछ नहीं है, जो Ampere's law का फॉर्मूला है ना, इसी को पढ़ के दिखा दो तो Ampere's law की स्टेटमेंट बन जाएगी बस। देखें, सम का मतलब सिग्मा, किसका, प्रोडक्ट, या आ गया प्रोडक्ट डॉट किस किस का, magnetic field and length of element, यानी कि बी और डेल्टा एल, ये आ गया पूरा। Of the loop is, is का मतलब इज इक्वल टू, बराबर है किसके, म्यू नॉट टाइम्स, ये देखो म्यू नॉट टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहा है किससे, टोटल करंट, ये आई क्या है, total current enclose by the loop. बन गई स्टेटमेंट, स्टेटमेंट बन गई। तो इसका मतलब अगर आप Ampere's law के फॉर्मूले को रीड करके बताओगे, पढ़कर बताओगे इंग्लिश में, तो बेसिकली वही स्टेटमेंट बन जाएगी हमारे पास Ampere's law की। तो जनाब एक काम करें, जल्दी से इसको नोट कर लें और फिर हम आगे चलते हैं। तो यहां पर आपको कहानी समझ आ गई होगी कि Ampere's law क्या था, Ampere's law की स्टेटमेंट क्या है और Ampere's law का फॉर्मूला। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला आगे हम यूज करेंगे जब इसकी एप्लीकेशंस को पढ़ेंगे। तो ये फॉर्मूला नोट कर लीजिएगा, जब भी कहानी आएगी Ampere's law को अप्लाई करने की तो आपके जहन में फौरन से ये वाला फॉर्मूला आ जाना चाहिए। This is the mathematical formula या mathematical, uh, uh, form of Ampere's law, ठीक है। Ampere's law की थ्योरेटिकल फॉर्म और Ampere's law की मैथमेटिकल फॉर्म। तो जनाब यहां पर आके हमारी आज की जो वीडियो है या लेक्चर जो है वो एंड होता है। आप आज का जो टॉपिक था उसके अंदर मैंने आप लोगों से जो डिस्कस किया वो एक Biot and Savart Law को डिस्कस किया और एक हमने जो है Ampere's law को पढ़ा। और दूसरी बात ये कि Ampere's law का और Gauss's law का यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, Electromagnetism का कंपैरिजन पढ़ा।
और फिर मैंने आपको एक और एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस बताया किसके दरमियान, एप्सिलॉन नॉट और म्यू नॉट, यानी कि permittivity of free space और permeability of free space, इन दोनों का भी एक डिफरेंस बता दिया। तो आज का जो लेक्चर था वो बड़ा काम का लेक्चर था हमारा ना, इसमें काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों ने कवर की, कॉन्सेप्चुअल कवर करी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। तीन चार चीज़ों को हमने डिस्कस किया, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई हो गई होंगी कि अगर आपके कोई भी डाउट्स रहे होंगे तो अब नहीं होने चाहिए आपके वो डाउट्स, ठीक है। अब हम इसी लेक्चर को आगे कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम Ampere's law की एप्लीकेशंस को पढ़ेंगे, जिसमें हमारे पास एक आता है सोलेनॉइड और एक आता है हमारे पास टॉरॉइड। अलग अलग डिस्कस करेंगे। पहले हम सोलेनॉइड को डिस्कस करेंगे एक वीडियो में, फिर हम डिस्कस करेंगे टॉरॉइड को, ठीक है जनाब। अगर वीडियो अच्छी लगी, समझ आई तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपना ख्याल रखिएगा, इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।